नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे इस YouTube channel और मैं हूं आपके host doctor Tanvi Mayur Patel, endocrinologist यानी कि हार्मोन विशेषज्ञ डॉक्टर मुंबई से। यह हमारा थायराइड के रिलेटेड सवाल जवाब का आठवां वीडियो है और इसके पहले सात वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाए हैं। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। बहुत सारे लोगों के सवालों के जवाब मैंने उस क्वेश्चन आंसर के फॉर्मेट में लिया है, ठीक है। इसके पहले और एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने थायराइड की गोली सही तरीके से कैसे लेनी है उसके बारे में बना बताया था। यह वीडियो को बहुत लोगों ने पसंद किया है एंड काफ़ी लोगों के कमेंट्स से। ये कमेंट्स के वीडियो बनाते बनाते भी मैं थक गई और आज आठवां वीडियो बन चुका है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा सवाल जवाब का सिलसिला। तो पहला सवाल है, डॉक्टर साहब मुझे थायराइड की समस्या है और मेरे बाल बहुत झड़ रहे हैं, मुझे इससे बहुत दुख हो रहा है, मैं इसे कम करने के लिए क्या करूं, कृपया कुछ टिप्स बताइए। अब देखिए, थायराइड की जब भी समस्या होती है, बालों का झड़ना एक कॉमन सिम्टम होता है। तो सबसे पहले आप ये चेक कर लीजिए कि आपका थायराइड सही तरीके से कंट्रोल में है या नहीं है, क्या आप थायराइड की दवा का खुराक यानी डोज सही तो ले रहे हैं या नहीं। साथ ही साथ ये भी चेक कीजिए कि आपको और कोई न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी तो नहीं है। खास करके थायराइड के मरीजों को vitamin B, vitamin D, selenium, zinc, ये सभी विटामिन्स की, मिनरल्स की डेफिशिएंसी होती है, उसके वजह से भी हेयर फॉल हो सकता है। दूसरा है हीमोग्लोबिन यानी खून की कमी, ओके, उसके वजह से भी हेयर फॉल हो सकता है। अगर आप सही मात्रा में प्रोटीन नहीं खा रहे तो भी आपको हेयर फॉल हो सकता है। थायराइड के साथ साथ और भी हार्मोन्स होते हैं, जो मर्दाना वाले जो हार्मोन्स होते हैं, एंड्रोजन हार्मोन जिसको कहते हैं, अगर आपको वो हार्मोन का इम्बैलेंस है तो भी आपको हेयर फॉल हो सकता है। तो ये सब पॉइंट्स पे भी आप ज़रूर ख्याल रखिएगा। तो ये आप कर सकते हैं, आप आपके डाइट में अच्छा ख्याल रखें। बाय the way, यह टॉपिक थायराइड और हेयर फॉल और उसके रिलेटेड टिप्स में मैं एक अलग सा वीडियो बनाने वाली हूँ जिसमें मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में जाऊँगी, तो आप मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए, वह वीडियो मैं बहुत ही जल्द लेके आऊँगी, ठीक है। अगला सवाल है, आ, क्या मैं लिवोथायरॉक्सिन की दवा दूध के साथ ले सकता हूँ? जी नहीं, आपको यह दवा को दूध के साथ में नहीं लेना है। ऐसे कुछ रिसर्चेस पाए गए हैं जिसमें ये मालूम पड़ा है कि दूध के साथ में ये दवा लेने से यह दवा का जो एब्जॉर्प्शन है वो कम हो चुका है और आपको सही मात्रा में आपका डोज नहीं मिलेगा, ठीक है। अगला सवाल है, क्या धनिए का पानी थायराइड के लिए अच्छा है? अब देखिए, ऑनलाइन बहुत सारे, यूट्यूब पे बहुत सारे आपको आर्टिकल्स मिल जाएंगे, वीडियोस मिल जाएंगे कि धनिया का पानी और थायराइड। देखिए, धनिया जो है ये एक नेचुरल चीज़ है और हम खाने पीने में रोज़ बराज, खास करके भारत जैसे देश में हम हर खाने में धनिया का पाउडर इस्तेमाल करते हैं।
तो अगर आप धनिया का पानी लेना चाहते हैं कोई बात नहीं है, ऐसा कोई मेडिकल रिसर्च नहीं है कि बहुत ही हेल्पफुल होगा, लेकिन जी हाँ, आयुर्वेदा में ये मानते हैं कि ये हेल्पफुल है, तो ये आपको टिप आपकी ज़िंदगी में लेके आने से उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। लेकिन सिर्फ एक बात का ख्याल रखें, ये धनिया का पानी आप आपकी थायराइड की गोली के साथ में मिक्सअप नहीं कीजिएगा, ठीक है। अगला सवाल है, थायराइड का लेवल ठीक होने में कितना समय लगता है? अब देखिए कितना समय लगता है ये तो आपके केस पे डिपेंड करता है कि आपका थायराइड कितना इम्बैलेंस है। यूजुअली 6 से 8 हफ्ते थायराइड की ब्लड टेस्ट में कुछ चेंजेस आने को लग जाते हैं। ये अगेन आपके केस पर डिपेंड करता है, तो यह कहना डिफिकल्ट है, लेकिन हाँ आपको दवा जैसे ही आप डॉक्टर शुरू करते हैं वो आपको 6 से 8 हफ्ते यानी 1.5 से 2 महीने में आपको वापस फॉलोअप के लिए बुलाते हैं आपकी थायराइड की ब्लड टेस्ट करने के साथ में। तो जो आपका पहले का इम्बैलेंस था उसके कंपेयर में तो आपका सेकंड रिपोर्ट अच्छा ही आएगा। उसका कंप्लीट बैलेंस में कभी-कभी 3 से 4 महीने भी लग जाते हैं। अगेन ये डिपेंड करता है किस प्रकार का आपका थायराइड का प्रॉब्लम है, उस हिसाब से हम कोशिश करते हैं कि आपका थायराइड कितना जल्दी बैलेंस में लेके आए और आपकी उम्र क्या है। जी हाँ, क्योंकि थायराइड की दवा का असर आपके हार्ट पे भी होता है, तो हम ये नहीं चाहते हैं कि उसका असर आपके हार्ट पे आए, इसीलिए हम डिसाइड करते हैं आपका केस देख के कि आपको बैलेंस में हमें ये हार्मोन कितने वक्त में लेके आना है, ठीक है। अगला सवाल है, क्या मैं आधी लिवोथायरॉक्सिन की गोली ले सकता हूँ? अब देखिए दवा खुद ही इतनी छोटी आती है, इसको आप आधा करने जाएंगे तो हो सकता है सही मात्रा में आपका डोज आधा ना हो, ठीक है। तो उससे तो अच्छा है कि आप जो आधा डोज की दवा ही आप मार्केट में से परचेस कर लीजिए, वो आपको ज़्यादा इजी होगा। लेकिन अगर आपके पास बहुत ज़्यादा डोज पड़ा है तो आप ले सकते हैं, लेकिन 100% उसका आधा ही एग्जैक्ट होगा यह कहना डिफिकल्टी है, लेकिन आप ले सकते हैं। अगला सवाल है, मुझे कैसे पता चलेगा कि लिवोथायरॉक्सिन काम कर रहा है? आपको कैसे पता चलेगा? तो सबसे पहले तो आपको आपके शरीर के अंदर अच्छा महसूस होना शुरू हो जाएगा। तो जैसे ही आप दवा लेंगे कम से कम हफ्ता 10 दिन तो कम से कम लगेगा आपको बॉडी में आपको कुछ चेंजेस को महसूस करने में। आपको खून की जांच में कम से कम 6 हफ्ते लगते हैं कुछ भी चेंजेस आने को। कभी-कभी बहुत से केसेस ऐसे होते हैं जहाँ पे हमको बहुत ही जल्दी फॉलोअप लेना है क्योंकि हम वेट नहीं कर सकते 6 हफ्ते का, उन केसेस में हम 4 हफ्ते का फॉलोअप भी करते हैं, ओके। लेकिन वो आपके केस पे डिपेंड करता है। लेकिन हाँ, ब्लड टेस्ट आपको कम से कम 6 हफ्ते लगते हैं और आपको शरीर के अंदर अच्छा महसूस करने में या कुछ भी महसूस करने में छः एक हफ्ता 10 दिन तो कम से कम लगता है, ठीक है। और जैसे ही आपको महसूस करना शुरू हो जाए, आपके सिम्टम्स कम हो जाए, ये आप समझ लीजिए कि आपकी गोली आपके शरीर में काम करना शुरू हो चुकी है, ठीक है। बढ़ते अगले सवाल की ओर, और, वो है, लिवोथायरॉक्सिन लेने के बाद हमें 30 मिनट तक इंतज़ार क्यों करना पड़ता है? जी आपको हर डॉक्टर ने बताया होगा, जो भी आपको थायराइड ने दवा लिख के दी है कि कम से कम 45 से 60 मिनट रुकिए। क्यों ऐसा? क्योंकि जो वो वो दरमियान, वो वो उस वक्त के दौरान आपने जो गोली ली है वो सही मात्रा में एब्जॉर्ब हो जाए, क्योंकि दवा का एब्जॉर्प्शन के लिए थोड़ा बहुत एसिडिटी का होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आप तुरंत कुछ खा पी लेंगे तो आपकी एसिडिटी कम हो जाएगी और आपने जो भी दवा का जो खुराक लिया है वो सही तरीके से एब्जॉर्ब नहीं होगा। ठीक है, अगला सवाल है, क्या लिवोथायरॉक्सिन लेने से मेरी ज़िंदगी छोटी हो जाएगी? अरे बहुत फनी सा सवाल है। आपकी ज़िंदगी छोटी, देखो हमारी जो आयुष्य है वो तो लिखी हुई है, हमें नहीं पता हम कितने ज़िंदगी जीने वाले हैं, लेकिन लिवोथायरॉक्सिन लेने से आपकी ज़िंदगी छोटी हो जाएगी ऐसा नहीं है। इनफैक्ट अगर आपने थायराइड की गोली नहीं ली और आपका थायराइड इम्बैलेंस में है तो आपकी ओवरऑल लाइफ तो इफेक्ट आएगा ही आएगा, और हो सकता है आप एक इमरजेंसी कॉम्प्लिकेशन में भी पहुंच जाए जिसका नाम है मिक्सीडिमा कोमा, और वो केसेस में ये इमरजेंसी है, आईसीयू में यूजुअली पेशेंट भर्ती होते हैं, उस वक्त पे कुछ भी हो सकता है। अगर आप नहीं लेंगे तो वो वो आप स्टेट पे पहुंच सकते हैं, तो आपकी आयुष्य छोटी हो सकती है। गोली लेने से किसी की आयुष्य छोटी नहीं होती। ठीक है, अगला सवाल है, मेरा मूड बहुत ख़राब रहता है और मैं उदास महसूस करता हूँ, क्या लिवोथायरॉक्सिन से मेरे मूड पे कोई असर आएगा? देखिए, अगर आपका मूड ख़राब है, अगर आपको डिप्रेशन जैसा लगता है तो हो सकता है कि आपको डिप्रेशन की बीमारी हो। अभी थायराइड के मरीजों को डिप्रेशन की बीमारी होना कोई नई बात नहीं है। तो अगर आपको ऐसा है तो आप आपके डॉक्टर को, आपके साइकेट्रिस्ट डॉक्टर जो मानसिक रोग के डॉक्टर हैं उनको ज़रूर पूछिए, वो आपको हेल्प करेंगे। लेकिन लिवोथायरॉक्सिन लेने की वजह से ज़्यादा मूड पे इतना इम्पैक्ट नहीं आता है। हालांकि कभी-कभी पेशेंट को साइड इफेक्ट होता है मूड चेंजेस में, लेकिन इतना मेजर नहीं होता। ठीक है, अगला सवाल है, क्या लिवोथायरॉक्सिन से मेरा वजन बढ़ेगा? अभी लिवोथायरॉक्सिन ये कोई वजन की गोली नहीं है कि वजन कम हो जाएगा वजन बढ़ेगा। इनफैक्ट कभी-कभी ऐसा भी पाया है गया है कि लिवोथायरोक्सिन लेने के बाद में आपका वजन कम होता है क्योंकि आपका थायराइड बैलेंस में आ जाता है, लेकिन बढ़ना बहुत कम है। लेकिन हर एक का बॉडी अलग होता है, हो सकता है शायद से हो भी आपके शरीर में। अगर आपको होता है तो प्लीज़ हमें बताइएगा। ठीक है, अगला सवाल है, क्या 200 पावर का गोली बहुत ज़्यादा डोज है? अब देखिए, डोज ज़्यादा है या डोज कम है यह कहना डिफिकल्ट है क्योंकि केस बेस्ड डिपेंड होता है। डोज तभी निश्चित होता है कि आपकी क्या उम्र है, आपका क्या बॉडी वेट है, ओके, आपका जेंडर क्या है, आप प्रेग्नेंट है नहीं प्रेग्नेंट है, और बहुत सारी आपकी हार्ट कंडीशन भी बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है।
ठीक है, लेकिन 200 पावर का डोज आपके वज़न पे डिपेंड करता है। अगर आप बहुत ज़्यादा मोटे हैं तो हो सकता है ये पावर आपके लिए सही हो, अगर आप बहुत दुबले पतले हो तो हो सकता है डोज का पावर ज़्यादा हो। ओके, अगर आपको लग रहा है कि आपका डोज ज़्यादा है, आप आपके डॉक्टर को ज़रूर पूछिए, वो बताएंगे कि क्यों आपके केस में इतना ज़्यादा पावर लग रहा है। हो सकता है कि आपका बॉडी जो भी लिवोथायरॉक्सिन है उसको सही तरीके से यूज़ नहीं कर पा रहा, आपको इसकी इनसेंसिटिविटी है, तो उन केसेस में हम और भी दवाइयाँ हैं वो इस्तेमाल करते हैं ताकि आपका इनसेंसिटिविटी कम हो और आपको ये मात्रा कम लगे। ठीक है, अगला सवाल है कि यदि मैं एक सप्ताह अपनी थायराइड की दवा नहीं लूँगी तो क्या होगा? अगर आप एक गोली एक हफ्ता नहीं लेंगे तो आपके बॉडी के जो सिम्टम्स है वो हो सके वो डिस्टर्बेंस में आ जाए, आपको अच्छा महसूस ना हो। ठीक है, अगर एक सप्ताह ही नहीं लिया है तो ये हो सकता है, लेकिन प्लीज़ आप उसको बंद मत कर दीजिएगा। आपके डॉक्टर को पूछिए कि आप ये गोली बंद कर सकते हैं या नहीं कर सकते। लेकिन हाँ, अगर आप गोली बंद कर देंगे तो आपको अस्वस्थ होना वापस शुरू हो सकता है। ठीक है, तो ये तो हो गए आज कुछ सवालों के जवाब। अगर आपका खुद का कोई पर्सनल सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, मैं हर एक कमेंट्स को अच्छे से पढ़ती हूँ। और अगर आपका सवाल बहुत ही अच्छा है तो मैं अगले वीडियो में उसको वापस लेके आऊँगी ताकि और ज़्यादा लोगों को भी इसके बारे में जानकारी हासिल हो। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक नंबर है, अगर आप चाहे मुझसे पेड कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो वो नंबर पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। यह नंबर मेरा नहीं है, मेरी स्टाफ यानी मेरी असिस्टेंट इसको इस्तेमाल करती है। ठीक है, आप वहाँ पे आपके सवाल मत लिखिए कि इसका जवाब दो, मेरी स्टाफ वो डॉक्टर नहीं है, वो आपके सवालों का जवाब नहीं दे पाएंगे। ठीक है, यह नंबर सिर्फ एक अपॉइंटमेंट लेने के लिए नंबर है, आप चाहे तो अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। ये सुविधा एक ऑप्शनल है, आपको कोई बांध नहीं रहा कि आपको मुझसे कंसल्ट करना ही चाहिए। ठीक है, ऐसे भी लोग होते हैं फ़ोन करके असिस्टेंट से कैसे भी गड़बड़ भाषा में बातें करते हैं कि अरे वीडियो तो फ्री में बना दिया, इधर बात क्यों नहीं फ्री में करे। तो प्लीज़ आप समझिए, ये वीडियो आपके लिए ज़्यादा जागरूकता के लिए है, आपकी जानकारी के लिए। आपको पेड कंसल्टेशन करना है कम्प्लीटली ऑप्शनल है, कोई आपको ज़बरदस्ती नहीं कर रहा। लेकिन हाँ, अगर आपको कंसल्टेशन लेना है तो वो नंबर को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आज का वीडियो देखने के बाद में आपको कुछ अच्छी जानकारी हासिल हुई हो तो लाइक बटन पे ज़रूर क्लिक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा प्यार एक दूसरे को स्प्रेड कीजिए। और अगर आपने मेरे इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, आपको ज़्यादा से ज़्यादा हेल्थ रिलेटेड और ख़ास करके हार्मोन्स रिलेटेड जानकारी मिलती रहेगी। बाजू में एक बेल आइकन भी है, अगर आप उस पर क्लिक करेंगे तो जैसे ही मेरा नया वीडियो आएगा आपको उसके बारे में तुरंत ही जानकारी हासिल होगी। आप अब तक मेरे साथ जुड़े रहे उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अपनी सेहत का ख्याल रखिए और अगले वीडियो में हम वापस मिलेंगे कोई नए टॉपिक के साथ में। तब तक धन्यवाद, टेक केयर।